हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? आपका एक बार फिर से स्वागत है एक नई वीडियो के साथ। आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ गूगल प्ले सर्विसेज की बहुत ही कॉमन एरर के बारे में। आपने कई बार देखा होगा कि आपकी फ़ोन की डिस्प्ले में गूगल प्ले का एक मैसेज बार बार पॉपअप होते रहता है, जिसमें लिखा रहता है unfortunately Google Play services has stop. तो ये जो एरर है इसको आपको कैसे रिजॉल्व करना है, ये कैसे आपकी एरर ठीक होगी, वो मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो वीडियो के एंड तक देखना। मैं आपको कुछ सोल्यूशंस बताऊंगी, आपको उन सोल्यूशंस को एक एक करके फॉलो करना है और उनमें से एक सोल्यूशन जरूर आपके लिए वर्क करेगा। तो चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला सोल्यूशन जो आपके लिए वर्क कर सकता है वो ये है कि आप अपने जो फ़ोन है उसको रीस्टार्ट करिए। कभी कभार क्या होता है, रीस्टार्ट करने से भी जो एरर होती है आपके एंड्रॉयड फ़ोन में, जो एरर आ रही होती है वो रिजॉल्व हो जाती है। दूसरा सोल्यूशन है, आप अपने फ़ोन का डेट एंड टाइम चेक करिए कि वो सही है या गलत है। इसके लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है, देन स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको ऑप्शन आएगा एडिशनल सेटिंग्स का या फिर डेट एंड टाइम, ऐसा कुछ ऑप्शन आएगा, आपको उसे क्लिक करना है। डेट एंड टाइम में क्लिक करने के बाद देखिए इसमें automatic date and time set है, तो आप भी यही कर सकते हैं या मैनुअली सेट कर लीजिए। तो आपका जो डेट एंड टाइम है वो करेक्ट होना चाहिए। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी रिजॉल्व नहीं होती तो आपको अपने गूगल प्ले स्टोर का कैश एंड डेटा दोनों क्लियर करना पड़ेगा। इसके लिए आपको सबसे पहले अपनी फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद आपको ऐप्स में जाना है। ऐप्स में क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। आप जब यहाँ चले जाएंगे तो आपको सर्च बॉक्स दिखेगा, आप सर्च बॉक्स में टाइप करिए गूगल प्ले स्टोर। ठीक है, गूगल प्ले स्टोर का आपको दिख जाएगा ऑप्शन, तो आपको इसे क्लिक करना है और देखिए क्लियर डेटा का आपको ऑप्शन आ रहा है। यहाँ पर आपको clear all data and clear cache करना है। जब आप ये क्लियर कर देंगे उसके बाद आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाएगी। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी रिजॉल्व नहीं होती तो आपको गूगल प्ले स्टोर को फोर्स स्टॉप करना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करनी है। ओपन करने के बाद आपको दोबारा से ऐप्स में जाना है। ऐप्स में क्लिक करने के बाद मैनेज ऐप्स में जाना है। देन आपको सर्च बॉक्स में टाइप करना है Google Play. Google Play Store का आपको ऑप्शन दिख जाएगा, वहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन दिख रहा है, आपको उसे क्लिक कर देना है। अगर आपकी प्रॉब्लम फिर भी रिजॉल्व नहीं होती तो आपको गूगल प्ले स्टोर से जो रिसेंट अपडेट्स हैं उनको अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। उसके लिए आपको दोबारा सेटिंग्स में जाकर ऐप्स में जाना पड़ेगा। देन फिर आप मैनेज ऐप्स में जाएंगे। मैनेज ऐप्स में जाने के बाद आपको गूगल प्ले स्टोर का ऑप्शन दिखेगा, वहाँ क्लिक करने के बाद आपको अनइंस्टॉल अपडेट्स का एक ऑप्शन दिख रहा है नीचे, उसे आपको क्लिक करना है। इससे जो रिसेंट अपडेट्स होंगे वो अनइंस्टॉल हो जाएंगे और आपकी एरर जो आ रही थी वो भी रिजॉल्व हो जाएगी। ये जितने भी सोल्यूशंस मैंने आपको बताए, इन सब सोल्यूशंस को आप एक एक करके ट्राई करना, इनमें से एक सोल्यूशन जरूर आपके लिए वर्क करेगा। अगर आपकी प्रॉब्लम रिजॉल्व हो जाती है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you so much.